वेल्कम एवरिवन आप सभी का स्वागत हम लोग 20 मिनट का लगबग 20 मिनट के आसपास इस सेशन को करेंगे तो 20 मिनट आपने पूरा सेशन अटेंड करना है कोशिश करें के पूरा सेशन अटेंड करें ताकि इसका पूरा फायदा आपको मिल सके meditation में हम लोग कोशिश करेंगे कि बाकी सारी चीज़ों को भूल के जहां हम हैं वहीं पर उपस्तित रहें और जो इस meditation को कराने का हमारा जो reason है वो main है stress relief तो उस state को हम प्राप्त कर सकें कम से कम ये 20 minutes आप अपने साथ रहें इस session में available रहें पूरे मन से करें तभी इसका पूरा फायदा आपको होगा तो आज इस session में हम लोग music meditation कर रहे हैं music का use करेंगे meditation की state तक पहुँचने के लिए actually हम music का use कर सकते हैं actually किसी भी चीज़ का हम लोग use कर सकते हैं meditation तक पहुँचने के लिए तो आज हम जो music का use करेंगे वो है एक गजल की दो line उसको हम लोग गाएंगे ज़रूरी नहीं है गाना गाने के लिए आप कोई professional singer हो सभी लोग गाते हैं bathroom singer भी गाते ही हैं तो दो line आपने गानी है इधर से मैं भी गाऊंगा उधर से आप भी गाएंगा साथ साथ धीरे धीरे हम लोग उन्हीं दो इनों को गाते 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 जो मैं यहां से instruction दूँगा उससे हम meditation की अवस्था में थोड़ी देर के लिए जाएंगे और फिर हम सेशन को finish करेंगे तो जो गजल हम लोग यूज कर रहे हैं वह बहुत popular गजल है आप सभी को आती होगी तुम को देखा तो यह खयाल आया जिन्दगी धूप तुम घना चाया दोई लाइने गानी है तो मैं आपको एक बार पहले singing करके दिखाता हूँ हम लोग singing से शुरू करेंगे आप साथ साथ में थोड़ा गाईएगा बलकि singing से भी पहले थोड़ी दिर के लिए हम humming करेंगे तो आप अराम से बैठिए रिलाक्स होके बैठिए और बहुत ज़्यादा movement नहीं करनी है खाली singing करेंगे कि आपको एक साउंड सुनाई दे रहा है इसको हम तानपुरा बोलते हैं कि इसके साथ साथ हमिंग कैसे करेंगे देखिए कि जैसे हम प्राणायाम में ब्रहामरी प्राणायाम करते हैं बस वही करना है थोड़ा सा उसको musical करना है यह मेरे साथ करिए कि हम जब आप humming करें तो आपका ध्यान हमिंग पे हो अगर बीच में कोई थौट आता है तो उसको आने दें थौट से बिलकुल लड़ाई नहीं करनी है जो हम कर रहे हैं उस पर फोकस करना है तुम को देखा तो ये खयाल आया तुम को देखा तो ये खयाल आया जिन्दगी धूप तुम घना साया तुम को देखा तो ये खयाल आया अभी आप केवल सुने पहले देखिए एक तानपुरे की आवाज आपको आ रही है केवल उस आवाज को सुने अब मैं गाऊंगा और मुझे सुने तुम को देखा तो ये खयाल आया जिन्दगी धूप तुम घना साया तुम को देखा तुम को देखा तुम को सुने जब हम सुने तो केवल सुने अब धीरे धीरे मेरे साथ साथ गुन गुनाएं गाएं इनी दो लाइनों को हम लोग रिपीट करेंगे आप भी गाएं तुम को देखा तो ये खयाल आया जिन्दगी धूप तुम घना साया गाते रहें तुम को देखा तो ये खयाल आया ये बहुत ही शांत प्रिये शांती प्रिये गाना है शांत रसका गाना है तो गाने से जो एक शांती आपके उपर उतर रही है एक पीस आपके अंदर फील होगा उसे महसूस करें बीच बीच में गैप्स हम लोग देंगे गैप में उस शांती का अनुभव करें साउंड को सुनें एक बार और गाएंगे तुम को देखा तो ये ख्याल आया जिन्दगी धूत तुम घना साया तुम को देखा एक हम लोग गा रहे हैं गाने के बीच बीच में जो गैप्स हैं अब हम उनकी तरफ बढ़ेंगे छोटा सा भी साइलेंस जब हम दे रहे हैं उसे और जाग के और अवेरनेस से महसूस करें हम शब्द से निशब्द की तरफ जा रहे हैं बीच बीच में गाने का मन करें एक बार फिर से गुन गुनाएं मन में कुछ थौट्स आएंगे कुछ फीलिंग्स आएंगे केवल अब्जर्वर की तरह देखते रहें इसको थौट्स के साथ बह नहीं जाना जैसे कोई नदी के किनारे बैठके नदी में भेहती हुई किष्टियों को देखते हैं एक साक्षी की तरह थौट्स से लड़ना नहीं है जस्ट बी एन अब्जर्वर आपकी बॉड़ी एकदम स्टिल है आपके सेंसिस बिलकुल स्टिल हैं अपने सेंसिस से हम कोई अभी कुछ खास नहीं कर रहें हमारी ब्रीधिंग शान्त है धीमी धीमी स्वास चल रही है स्वास को अब्जर्व करें हमारी भावनाएं बिलकुल शान्त है इस समय कोई एक दो थौट्स हमारे मन में घूम रहे हैं लेकिन केवल थौट्स नहीं हैं और भी कुछ है वो जो दो विचारों के बीच में हैं उसको भी अब्जर्व करना है कहीं फोकस नहीं करना थौट्स को रोकना नहीं है थौट्स के साथ जाना नहीं है थोड़ा डिस्टेंस बनाना है शरीर मन भावनाओं के पीछे जो देखने वाला है उसको पहचानना है जो गा रहा है वो नहीं जिसके द्वारा गायन हो रहा है उसकी उपासना करना एक बहुत विशाल ब्लैंकनस एक खालीपन जहां शरीर मन भावनाओं बहुत सुक्ष्म रह जाती है कर्ष्म गता चाती है उप पियर विवावं बाही है शरीर वावनाओं लेखना एक भुब सुक्ष्म पियर जिए था कि रहा नहते है एक उन खमेवरे खूए केवल जानना केवल जानना Just observing Just knowing This is just awareness अवेर्नेस This is the state of meditation where there is a vast blankness and it is not dead, it is very very alive. महसूस करें अवेर्नेस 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 धीरे धीरे अब हम वापिस meditation की स्टेट से बहार आएंगे धीमी गहरी स्वास लेंगे दो चार सांसे लें धीरे धीरे अथेलियों को आपस में मलते हुए अपनी आखों पर लगाएंगे अपनी बॉडी अपने हाथों की उंगलियां अपने पैरों की उंगलियों को फील करें आखें खोलें एक बार फिर से हम लोग गुन गुनाएंगे तुम को देखा तो ये ख्याल आया जिन्दगी धूर तुम घना साया तुम को देखा तो ये ख्याल आया इसी के साथ हमारा Music, Meditation, Sampan होता है आप सभी का धन्यवाद Thank you very much आप सब्सक्राइब